नमस्कार दोस्वों आप शमी का बहुत बहुत श्वागत है। दोस्वों आपको बता दें कि 499 शाल के बाद 17 मार्च 2021 की दिन बन रहा है महा शंयूग। और ये शमी आपके लिए ये शंयूग बहुत ज़्यादा लाबकारी रहने वाले हैं। दोस्वों दरशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये शमी बुद्वार का दिन होगा। और ये शाती दोस्वों इस दिन विनाएक चतुरती का भी शमय होगा। अर्थाद वरत चतुरती का शमय होगा। और शुरू से लेकर अन्त तक जरूर देखें। इनमें आप शभी महत्मुन जानकरी को प्राप्त करेंगे कि ये शमी आपको केंद चीजों को लेकर सावधन लेने होंगे। कौन से कारे आपके लिए बागी शले होंगे। कि इनी चेत्रों में कारे करनेश आपको लाप की प्राप्त होगी। ये शमी आपको कौन से बड़ी उपलब्दी मिलने वाली है। घर के माहर में क्या बदला होंगे। पारे विजियों में क्या सुधार होंगी। तो दोस्तों अंत तक देखेगा। उससे पहले दोस्तों जो भी वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में जैय श्री गनेश लिखेगा। गुरुजी का सीधा स्विरवात प्राप करेगा। तो दोस्तों जरू लिखेगा। और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी वेल आइकन को प्रेश करकी ओल पर शेयर कर दें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहरम करते हैं दोस्तों किसी विश्य इश्कार के प्रती पिछने कुछ समय से चल रही आपकी मेहनत यश्य में शपल रहेंगी और आपका अपनी उर्जा और जोश को शकार्त करती होने वाली है तो दोस्तों समय को न गवाएं और अपने कारियों पर अपना ध्यान को केंद्रीद रखें शमाज में भी आपके शाथ पहुचा और वरताब होगा दोस्तों आपको बताते कि समाज में भी आपके युगदान वोपिर काम की बहुत अदिक परशन्शा हो आपके खिलाब यश्मे गलत फहमिया उत्तुपन कर सकते हैं इसलिए दोस्तों इन से आपको यश्मे सतक रहने की आवशक्ता होगी दोस्तों आपको बता दें कि अपने नजदी के संभनियों के शाथ संबंद उचित बना कर रखें क्योंकि यह आपके लिए बैतर होगे नहीं तो यह आपके पीट पेचे कुछ गड़बड भी कर सकते हैं और इसके प्रांदों से यह श्मे आपके लिए उसे महँगी आपको बता दें कि दोस्तों यह जो समय है आपको ढेल शारी खुशियां भी दिला शकता है पार्टनर के शाथ संभन सुधारने की वज़शे आपका पारिवरी के जिवन की तरब जो है ध्यान अधिक रहेगा दोस्तों परिवार की शाथ वक्त बिताना आपको श्मे मानशिक श्मधान दिला शकता है अब विवायत लोगों को भी विवा श्ममंदित परगती श्मे नजराएंगी जो भी अभवायत व्यक्ति है उनको श्मे विवा के अच्छे प्रिस्ताव भी मिल सकते हैं और इसके प्राण दोस्ति ये श्मे आपके लिए श्ममे आपको बता दें कि दिन बहुती शकार्त मगवाईती दो होगा दोस्तों जरुत मंत था पुझरों की शेवा और फिर दिखभाल श्ममंदित शंकता में आपका विश्य सयोग रहेगा जिससे आपका श्ममे मान सम्मान और जट पर प्रत्ता में भी बड़ोत्री होने वाली है और इसके प्रवाव शाली विक्ति का श्योग भी आपके मरवल को और अधिक श्ममे बढ़ाने वाले है इसके साथ ही दोस्तों यह कोई काम अचानक से बन सकता है जिससे आप विजय हासिल करेंगी और इनकी खुसी आपको इसमे अहसास होगी इसके प्रवाव श्ममे आपको बढ़ा दें कि अपने अधिकतर्श महित्पुन काम दिन के पहले पक्ष में ही निप्टाने की आप कोशिश करें क्योंको दोपर के बाद जो परिस्टियां है कुछ विफल होने की यह श्मम का बन रही है क्योंको दोस्तों गरह हिस्तिती यह श्ममे बने हुई है दोस्तों यह श्ममे आपको बता दें शला के अनुशरन करने से पहले अपने बारे में अच्छे तरह आप सोच विजार अवश कर ले क्यों दोस्तों आपको कोभी शला किसी का लेंगे वह गलत भी शला आपको देश सकते हैं तो दोस्तों ये शुमी उनका अनुशरन करना भी आपके लिए बैतर होगी और इसको ब्राद दोस्तों ये शुमी आपके लिए जबेंगे दोस्तों आपको बता दे कि काम से समधित त इतनी चिंता आपको शता रही है उतनी बड़ी तकलिफ नहीं होगी दोस्तों आपको बदा दें यह सुमें अच्छी इन इंकम भी आपकी होगी इसलिए चिंता करने की कोई अवश्यक्ता नहीं होगी और इसको प्रांद दोस्ते यह सुमें अगर आपके केरेल को लेकर बात क होंगी इसलिए दोस्तों अपने काम के क्वैलिटी पर आपको ध्यान देना चाहिए चितना आप अपने क्वैलिटी को बढ़ाएंगे उत्रें अच्छी इनकम और उत्रें अच्छी काम्याभी अश्मी आपको प्राब्द होंगे अजिनस तक्रमचारी के बीच भी आपका वर करने के लिए जो समय होगा आपके लिए उत्तम समय होगा तो यश्मी आप अपने जो भी रुकेवे धन हैं उन्हें कलेक्ट कर सकते हैं मार्केटिक रमदी वाविशाय में भी यह जो समय है लाब दयक इस्तियां बन रही है नोकरी पैशा व्यक्तियों के लिए भी स्क्रमचारी को अपने शयों का पूरा शयोग मिलेगा व्यक्ति कारियों भी ध्यान दे पाएंगे तो आपके लिए बैतर होंगे सरकारी श्वरत व्यक्ति अपने काम के प्रति लपरवाही ना बढ़ते अनिधा दोस्तों कोई दिक्कत उत्वन हो सकती है तो बिलकुल अप प्रति आपका शयोग व्यक्ता को उचित बना कर रखेगा जो कि आपके लिए एक अच्छी बात हो शक्ति है और इसको प्रांद दोस्तों में आपके लव लाइफ के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें कि घर में भी खुशी बरामाहौल रहेगा प्रन्तों ये श् वैवार करतेश में आपको मार्यादा का भी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आप पर किसी परकार की उलंखन की इत्ति हुई तो आपका पूरा केरेर भी बरबाद हो सकता है तो दोस्तों इनका खास ध्यान रखें ये आपके भावश के लिए बहुती महत और इसको प्रावन तो से शमय आपके लव लाइफ लिए आपके जिवन शाथी के लिए जिसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जिवन शाथी तधा परिवार की लोगों का पूर्न श्रयोग रहेगा वैर्थ के प्रेम समनों में अपना शमय बरवाद ना करें क्योंकि है कि जिये आपके लिए भैत्र होंगे और इसको प्राहन दोसे हिसमें घ्रख स्वास को लेकर बात करें डोजान दोस्तों में अपके स्वास के लिए पहलद परेजरें होगी दोस्तों आपको बता दें कि ग्याश वा फिर बदर जमी की समस्या रहेगी हलका फुलका सुपाच भोजन गरहन करें यह आपके यह समय के लिए बहतर शावित होंगे और अंत में आपके श्वात के लिए समय होंगे और वयाम और योगा पर यश्मी आपको ध्यान देना चाहिए दोस्तों आपको बता दें कि ये सबी चीज आपके श्वास के लिए पैतरों के इन पर आपको ध्यान देना चाहिए दोस्तों यश्मी आपको क्या करना चाहिए दोस्तों आपको बिता दें कि विनाइक चत्चुर्टी के दिन सुबह जल्दी उटकर असनानादी से नेर्वित हो जाएं फिर मंदिर में धूप दीप प्रजावलित करें इसके बाद दोस्तों बपाप को गंगाचल से असनान कराएं फिर गनेश जी को साफ वस्तु बनाएं इसके बाद शिंदूर से गनेश जी का तिल्यक करें फिर उन्हें दुरुआ रिपित करें फिर गनेश जी को लड़ू या फिर मोदग्विका भोग लगाएं फिर इसके बाद गनेश से लिसा पढ़कर आर्थी कर लें तो दोस्तों याश्य में आप इन्हें से रूप रहे झालगी